नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Singh Microsoft certified trainer आप लोगों का स्वागत करता हूं पावर पिवट के इस पावरफुल वीडियोस के अंदर। और इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले Relationship। तो डेटाबेस अगर आप लोगों ने उसका बेसिक नॉलेज अगर रखा होगा तो उसमें आप लोगों को पता होगा कि Relationship के बहुत सारे टाइप होते हैं, one to many, many to many या मेनी टू वन, ऐसे बहुत सारे टाइप होते हैं। लेकिन हम उन थ्योरी नॉलेज के ऊपर नहीं जाएंगे। बाद में चाहिए तो मैं एसक्यूएल सर्वर ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनाऊंगा जिनके अंदर मैं रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को मैं बता दूंगा। तो एक बेसिक ओवरव्यू अगर मैं आपको बताऊं Relationship में, तो क्या होता है, एक table दूसरे table से रिलेटेड होता है, उसके बीच में करना होता है रिलेशन क्रिएट। रिलेशन क्रिएट क्यों करते हैं? ताकि जो तीसरा table हम बना सके या कोई कैलकुलेशन कर सके तो इन दोनों table का डेटा उस तीसरे में आ सके। क्लियर है? तो इस तरीके से काम होता है। जैसे कि एक और एग्जांपल मैं आप लोगों के सामने लूंगा ताकि जितना थ्योरी समझाऊंगा उतना ही प्रैक्टिकल समझ में आएगा, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं। जैसे कि आप किसी बैंक में जाते हो, अपना अकाउंट खोलते हो, ठीक है, तो आपने बैंक में अकाउंट खोला तो कस्टमर नाम का एक table होगा जिसके अंदर आपकी एंट्री हो जाएगी कि भाई ये हमारा एचडीएफसी बैंक के अंदर एक कस्टमर आ गया, राइट है। अब उस कस्टमर ने कोई लोन लिया, ठीक है, तो लोन अकाउंट का दूसरा table होगा, तो आपकी जो कस्टमर एंट्री है वो सारी की सारी चीजें उसके अंदर एंट्री नहीं होंगी, एक उसमें नंबर एंट्री हो जाएगा कि भाई ये अकाउंट नंबर वाले ने लोन लिया, तो लोन वाले table में भी आपकी एंट्री हो जाएगी कि ये हमारा कस्टमर था, इसने लोन लिया हुआ है, ठीक है, पहली चीज। फिर आपने वहीं से क्रेडिट कार्ड लिया, तो क्रेडिट कार्ड का एक नया table है जिसके अंदर जितने लोगों ने क्रेडिट कार्ड लिया उनकी एंट्री है, ठीक है। तो मेरे कस्टमर ने लोन लिया उसमें एक एंट्री, मेरे कस्टमर ने क्रेडिट कार्ड लिया उसके अंदर भी एक एंट्री हो जाएगी। तो इस तरीके से कस्टमर table मेन table होता है, लेकिन आपने लोन लिया उसका डिटेल कितने का लिया, कब लिया, कितना ईएमआई है, उसकी सारी डिटेल वो दूसरे table में होगी, कस्टमर table में नहीं होगी। तो कस्टमर table में क्या होगी, आपका नाम, आपका एड्रेस, आपकी सारी डिटेल, फिर आपको एक मिलता है अकाउंट नंबर, फिर वही अकाउंट नंबर फिर से यूज होगा किसके अंदर, लोन के अंदर। तो लोन के अंदर अकाउंट नंबर आ जाएगा कि भाई देखो ये अकाउंट नंबर ने लोन लिया है दस लाख रुपए का, उसकी ईएमआई आ रही है इतनी, ठीक है, ये ये डॉक्यूमेंट्स, ये प्रॉपर्टीज है, सारी डिटेल उस table के अंदर होती है, ठीक है। अब आपने लिया क्रेडिट कार्ड, अब क्रेडिट कार्ड के अंदर भी यहां से आपकी एंट्री चली जाएगी कि ये कस्टमर है हमारा, इसने लिया है क्रेडिट कार्ड, ठीक है। अब ये क्रेडिट कार्ड लिया है तो उसकी लिमिट कितनी है, ठीक है, कितना यूज करता है, कितना परचेस किया, क्या किया, कैसे किया, क्या ऑफर्स है, कितना उसके ऊपर क्या है, सारी एंट्री यहां पर आ जाएगी। तो ये कस्टमर एक होता है, उसने अलग अलग प्रोडक्ट लिया, तो वन टू मेनी Relationship हो जाता है एक तरीके से। ऐसे ही डेटाबेस वर्क करता है। तो ज्यादा थ्योरी मैंने जाते हुए प्रैक्टिकल को समझते हैं। I hope मैंने जो समझाया थोड़ा सा समझ में आपको आया होगा, नहीं आया तो फिर से एक बार वीडियो को रिपीट कीजिए और समझ जाइए, ठीक है। चलिए स्क्रीन को शेयर करते हैं और हम अपने table के अंदर क्या करते हैं, Relationship क्रिएट करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो हमारी स्क्रीन आप लोगों के सामने आ चुकी है। देखिए यहाँ पर राज पीपी ये फाइल आ चुकी है। अब यहाँ पर हम मैनेज पे क्लिक करते हैं। जैसे हमने मैनेज पे क्लिक किया, एक नया खुल गया, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, ये फाइल खुल गई। और इसके अंदर प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने देख लिया हुआ है कि हमने कैसे customer and order and cookies type ये कैसे ऐड किया। नहीं देखा तो वीडियो देख लीजिए, अदरवाइज ये वाली चीज जरा भी नहीं समझ में आएगी, ठीक है।
तो अब यहाँ तक हम आ चुके हैं। अब हम यहाँ पे हम सीखने वाले हैं Relationship, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आपका होम टैब के अंदर ये देखिए डायग्राम व्यू है। तो अभी कौन सा व्यू है सर, ये ये है डेटा व्यू, ठीक है। डेटा व्यू में डेटा दिखता है। अब हम क्लिक करेंगे डायग्राम व्यू। जैसे मैंने डायग्राम व्यू पे क्लिक किया, अब आपके टेबल्स आपके सामने आ गए। इनको थोड़ा सा यहाँ से ड्रैग करके बड़ा कर सकते हैं। ये रहे हमारे सामने। तो हमारे सामने एक कस्टमर table है, एक ऑर्डर है और एक कुकीज टाइप है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये table को हम लोग ने बड़ा कर दिया। यहाँ पर ये कस्टमर है, ये ऑर्डर है और ये कुकीज है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कस्टमर table के अंदर कस्टमर की पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है। Customer ID, name, phone number, address, city, state, zip code और कंट्री कौन सी थी, ये पूरी डिटेल दी गई। अब जो भी हमारा कस्टमर है वो हमारे पास जब ऑर्डर डालता है, ठीक है, तो ये जब ऑर्डर डालेगा तो हम उसमें सिर्फ कस्टमर आईडी देंगे। इतना सारा रिकॉर्ड, नेम से लेके कंट्री तक, ये सारे रिकॉर्ड को हमने एक नंबर दे दिया। क्या नंबर दे दिया? Customer ID. अब अगले बार हम सिर्फ और सिर्फ उस आईडी को यूज करेंगे। ये कस्टमर आईडी ने ये ऑर्डर दिया, ये प्रोडक्ट दिया, ये दिया, वो दिया। जैसे कि आप स्कूल में जाते हो और स्कूल में आप जब एडमिशन फॉर्म भरते हो तो एडमिशन फॉर्म भरने के बाद आपको एक रोल नंबर मिल जाता है। तो आपका जब अटेंडेंस होता है ना, तो आपका पूरा फॉर्म नहीं रीड किया जाता, आपको सिर्फ एक रोल नंबर रीड किया जाता है, ठीक है। उसी तरीके से पूरे कस्टमर का रिकॉर्ड लेने के बाद उसको एक कस्टमर आईडी दे दी गई है, ठीक है, आईडी मिल गई। अब उस कस्टमर ने कितनी बार हमको ऑर्डर्स लिए हुए हैं वो आएगा। तो कस्टमर आईडी आ गया, कस्टमर आईडी के अंदर फिर ऑर्डर आईडी, प्रोडक्ट अन वगैरह वगैरह सारी चीजें आ जाएंगी, ठीक है, ओके। तो अब हमको इन दोनों table को ज्वाइन करना है, क्लियर है। तो एक कस्टमर हमको कई बार ऑर्डर्स कर सकता है। जैसे मान के चलिए जोमेटो का कोई कस्टमर है तो बार बार ऑर्डर कर सकता है, कभी पिज्जा ऑर्डर कर सकता है, कभी सैंडविच ऑर्डर कर सकता है, कभी खाना, लंच, ब्रेकफास्ट, जो भी चीजें वो चाहे, वो पानी पूरी, दही पूरी, सब ऑर्डर कर सकता है, ठीक है। तो आइए Relationship कैसे क्रिएट करना है वो हम यहाँ पर देखते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये जो कस्टमर है, अब यहाँ पर क्लिक कीजिए कस्टमर आईडी और इसे ड्रैग कीजिए। देखिए एक लाइन आ रही है यहाँ पे स्पाइडरमैन के जैसे, इसको लाके आपको इस कस्टमर आईडी पे ऐसे लाके छोड़ देना है। तो जैसे आपने लाके छोड़ा, आप देखिए यहाँ पर एक रिलेशन बन गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है वन और यहाँ पे देखिए स्टार है, इसका मतलब one to many, one to many, one customer can order many time, एक कस्टमर मल्टीपल टाइम ऑर्डर कर सकता है, इसलिए वन टू मेनी, ठीक है। आइए अब इस तरीके से हम यहां पर देखते हैं कि जैसे कस्टमर ने एक और Relationship क्रिएट करते हैं। यहाँ पे कस्टमर ने क्या कर दिया, यहाँ पर कस्टमर ने ऑर्डर कर दिया, ठीक है। अब कस्टमर ने ऑर्डर क्या किया, तो कोई प्रोडक्ट होगा, ठीक है, तो उसने कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया। अब वो प्रोडक्ट कौन सा हो सकता है, उसकी सारी डिटेल हमारे कुकीज टाइप में है। यहाँ पर हमारे कुकीज है, तो वो कौन सा, हम क्या है, हम कुकीज बिजनेस में है, तो हम बहुत सारे वेरायटी ऑफ कुकीज रखते हैं। कुकीज का टाइप, कुकीज का क्या है, रेवेन्यू, कॉस्ट, सब चीज है। तो उसका जो प्रोडक्ट होगा ना, वो हमारे इसी table में से कोई एक होगा। अगर हमारे दस प्रोडक्ट हैं तो इन दस में से ही वो ऑर्डर कर सकता है, कोई बाहर से कोई चीज ऑर्डर नहीं कर सकता। तो जैसे मैकडी है, मैकडी के पास जो प्रोडक्ट है वो लिस्टेड है। मैकडी जाके, मैकडी में जाके आप कोई अलग ऑर्डर नहीं दे सकते हो कि भाई मेरे को मैकडी में जाके पानी पूरी खाना है तो पानी पूरी उनका प्रोडक्ट नहीं है, तो पानी पूरी नहीं मिलेगा। तो प्रोडक्ट इन्हीं में से एक होना चाहिए। तो आइए हम क्या काम करते हैं कि यहाँ पर प्रोडक्ट को क्लिक करते हैं और कुकीज टाइप पे लेके जाके छोड़ देते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए, अब यहाँ पे कौन सा रिलेशन है, मतलब ये जो कुकीज है वन टू मेनी Relationship बना है, स्टार बनाया ना यहाँ पे वन टू मेनी, मतलब एक प्रोडक्ट को मल्टीपल टाइम ऑर्डर किया जा सकता है, एक कुकीज को मल्टीपल। जैसे कि आप अगर मैकडी में जाते हो और वहां पर बर्गर है तो कोई भी बार बार बर्गर को ऑर्डर कर सकता है, कितनी बार भी ऑर्डर कर सकता है। तो वन टू मेनी Relationship है, ठीक है। इस तरीके से आपने क्या किया, Relationship क्रिएट किया। तो एक बार आप इसे जरूर अच्छे से वीडियो को फिर से देखिएगा, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट। तो इस तरीके से आपने क्या किया, Relationship क्रिएट किया। तो कौन सा रिलेशन कहाँ करना है, किस table का क्या होता है, मैंने हिंदी भाषा में बहुत ही ज्यादा मेहनत करके आप लोगों को बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की है। याद रखिएगा ये सब चीजें कॉर्पोरेट में बहुत ज्यादा यूज की होती है और आप सोचेंगे ना ऐसा कि चुटकी बजाते आ जाएगा तो नहीं आता। इसके लिए वीडियो को एक दो बार देखना पड़ता है, दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर करने पड़ते हैं, तब जाके आपको पावर पिवट आएगा। तो मैंने बहुत सारे वीडियोस आप देखो मार्केट में, लेकिन इतना ईजी आपको कोई नहीं समझाएगा। हर एक बात को डिटेल में अंदर जाकर मैंने पूरी कोशिश की है। I hope आप लोगों को ये कोशिश पसंद आई होगी। एक बार वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, अच्छे से इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। प्रैक्टिस फाइल भी डिस्क्रिप्शन में है, और अगर आपको आपको लगता है वीडियो यूजफुल है तो इसको आप शेयर कर सकते हैं लोगों को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए इतना फटाफट प्रैक्टिस कर लीजिए। इतना प्रैक्टिस करने के बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर अब मैं इन सभी टेबल्स में से डेटा कैसे लेके आ सकते हो, ठीक है, इनको ज्वाइन करते हैं, फॉर्मूला लगाएंगे, इतना मजा आएगा ना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो हम कैलकुलेशंस पे करने वाले हैं। तो ये हमारा ज्वाइनिंग का वीडियो था। I hope आप लोगों को मजा आया होगा। जल्दी से इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। Thank you so much video को यहां तक देखने के लिए। Thank you.